प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल से दो दिन के लिए गुजरात दौरे पर है। पीएम मोदी 27 जुलाई को राजकोट जाएंगे। वहां सौराष्ट्र की जनता को विभिन्न विकास कार्यों की सौगात देंगे। क्या है प्रधानमंत्री मोदी का खास कार्यक्रम? कार्यक्रम को लेकर कैसी है तैयारियां? आइए देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिनों के लिए गुजरात दौरे पर है। प्रधानमंत्री मोदी 2033 करोड़ रुपए की विकास परियोजना का शुभारंभ करेंगे। राजकोट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सोनी योजना लिंक थ्री के पैकेज आठ और नौ का शुभारंभ करेंगे। पीएम मोदी राजकोट के ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट पर उतरेंगे। वहां रनवे टर्मिनल समेत एयरपोर्ट के संचालन का निरीक्षण भी करेंगे। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिनों के लिए गुजरात आ रहे हैं। अपने दो दिवसीय गुजरात दौरे के दौरान उनका कार्यक्रमों में शामिल होने का कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री मोदी राजकोट में हीरासर हवाई अड्डे का उद्घाटन करेंगे, जो 1400 करोड़ की लागत से तैयार किया गया है। इसके बाद प्रधानमंत्री सौराष्ट्र के लोगों को सौनी योजना प्रोजेक्ट टू की सौगात भी देंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री राजकोट में एक बैठक को संबोधित करेंगे और राजकोट जिले के विभिन्न उद्घाटन और समारोह में भाग लेंगे। राजकोट में प्रधानमंत्री का कार्यक्रम पूरा होने के बाद वह गांधीनगर के लिए रवाना होंगे। इसके अलावा प्रधानमंत्री गांधीनगर पहुंचने के बाद देर रात सर्किट हाउस में मुख्यमंत्री, मंत्रियों, विधायकों और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की मौजूदगी में डिनर मीटिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 जुलाई को गांधीनगर महात्मा मंदिर में तीन दिवसीय सेमीकंडक्टर समिट का उद्घाटन करेंगे। महात्मा मंदिर का काम पूरा करने के बाद प्रधानमंत्री सीधे राजभवन जाएंगे। बाद में दोपहर को दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। Bureau report, GSTV. Gujarat के नवसारी जिले के एक कस्बे के एक मकान से 240 सोने के सिक्के मिलने का मामला सामने आया। 90 फीसदी शुद्ध सोने के सिक्कों को अब मध्य प्रदेश के चार पुलिसकर्मियों पर लूटने का बड़ा आरोप सामने आया है। सोने के ये सिक्के लेकर पुलिसकर्मी लापता है। कैसे सामने आया मामला, देखते रिपोर्ट अंदर की बात में।
ब्रिटिश कालीन सोने के सिक्कों की चोरी का एक अनोखा मामला सामने आया है। गुजरात के नवसारी जिले के बिलीमोरा में कुछ दिन काम कर रहे कुछ मजदूरों ने जब पुराने मकान की एक दीवार को तोड़ा तो उनकी आंख फटी की फटी रह गई। दीवार में एक दो नहीं बल्कि सोने के सिक्कों का पूरा खजाना मौजूद था। सोने के चमकदार पीले सिक्के देख मजदूर पहुंच के रह गए। मध्य प्रदेश के मजदूरों ने इसकी जानकारी मकान मालिक को नहीं दी और सोने के सभी 240 सिक्के लेकर अपने गांव चले गए। इस मामला का भेद तब खुला जब इन मजदूरों से सोने के सिक्के मध्य प्रदेश में चार पुलिस कर्मी ने लूट लिए। अब मध्य प्रदेश के साथ गुजरात की सूरत पुलिस सोने के सिक्कों की लूट को सुलझाने में जुट गई है। वहीं मजदूरों से सिक्के लूटने वाले पुलिसकर्मी लापता हो गए।
पुलिस के अनुसार नवसारी जिले के बिलीमोरा शहर में बांद्रा रोड के निवासी शोएब बलियावाला पेशे से चिकन कारोबारी है। मकान को तोड़ने के दौरान ही मध्य प्रदेश के इन आदिवासी मजदूरों को सोने के सिक्के मिले। उसके मकान मालिक शोएब बलियावाला 17 जुलाई से टूरिस्ट वीजा पर संयुक्त राज्य अमेरिका चले गए हैं और यह सिक्के 1922 के पीरियड के मालूम पड़े हैं। Bureau report, GSTV.
Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि राज्यसभा में उनका अपमान किया गया। इस दौरान राज्यसभा में बीजेपी के सदस्य नारेबाजी करते रहे। हंगामे के बीच राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे बोले, अपमान हुआ। क्या है पूरा विवाद, देखते रिपोर्ट में।
राज्यसभा की कार्रवाई में जमकर हंगामा देखने को मिला। कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद मल्लिकार्जुन खड़गे ने आरोप लगाया कि उनका अपमान किया गया।
मुझे अगर बोलने का मौका भी नहीं मिला ठीक है, लेकिन कम से कम जब मैं बोल रहा हूं मेरा माइक अचानक बंद करना ये मेरा प्रिविलेज है। अब उसको प्रिविलेज को धक्का, मेरा अपमान हुआ है, मेरे रेस्पेक्ट को आपने, आप मेरे सेल्फ रेस्पेक्ट को उन्होंने चैलेंज किया है और सरकार के इशारे पे अगर सदन चला तो मैं समझूंगा साहब डेमोक्रेसी नहीं है।
राज्यसभा में बोलते हुए खड़गे ने कहा, संसद में मेरा माइक बंद कर दिया गया था। खड़गे जब बोल रहे थे तो कांग्रेस के सांसद उनके पीछे खड़े हो गए। सभापति ने कांग्रेस सदस्यों के खड़े होने पर आपत्ति दर्ज कराई, जिस पर खड़गे ने कहा कि मेरे पीछे नहीं खड़े होंगे तो क्या मोदी के पीछे खड़े होंगे। खड़गे के इतना कहते ही सदन में बीजेपी के सांसद मोदी मोदी के नारे लगाने लगे। बीजेपी नेता भूपेंद्र यादव ने कहा कि जब ये तय हो गया कि चर्चा होगी, फिर हंगामा क्यों किया जा रहा है? आखिर विपक्षी दल सदन की कार्रवाई क्यों नहीं चलने देना चाहते? राज्यसभा के चेयरमैन ने कहा कि इस पर वक्त जल्दी तय किया जाएगा। तो दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी राज्यसभा में काफी गुस्से में नजर आई। विपक्ष के हंगामे पर उन्होंने कहा, मणिपुर पर चर्चा की मांग करने वाले पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और राजस्थान पर चर्चा क्यों नहीं चाहते हैं? Bureau report, GSTV.
Lok Sabha में केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव मंजूर। अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में लाया जा सकता है। कोई भी लोकसभा सांसद अविश्वास प्रस्ताव ला सकता है, बशर्त उस सांसद के पास 50 से अधिक लोकसभा सदस्य के हस्ताक्षर होंगे। अब क्या होगा, देखते हैं अंदर की बात में।
कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने बुधवार को केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को दिया। इसे लोकसभा स्पीकर ने मंजूर कर लिया। दरअसल मणिपुर में भड़की जातीय हिंसा के मुद्दे पर विपक्ष लगातार प्रधानमंत्री मोदी के संसद में बयान की मांग कर रहा है।
बहुत बार इस प्रकार के लोकतांत्रिक हथियार, ये पार्लियामेंट्री इंस्ट्रूमेंट्स देश के लोकतंत्र को मजबूत करते हैं, कमजोर नहीं करते। इससे देश का लोकतंत्र मजबूत होगा, वास्तव में बहस होगी, सत्ता पक्ष और विपक्ष आपस में देश के गहन मुद्दों पर, खास तौर पे मणिपुर पर चर्चा कर पाएगा।
कोई भी लोकसभा सांसद अविश्वास प्रस्ताव ला सकता है, बस शर्त है उस सांसद के पास 50 से अधिक लोकसभा सदस्य के हस्ताक्षर हो। नियम के मुताबिक लोकसभा सदस्य को सुबह 10 बजे से पहले ऐसा प्रस्ताव लाने की लिखित सूचना देनी होगी। उसके बाद स्पीकर दिन, समय और तारीख तय करेंगे। लोकसभा स्पीकर को जब भी कोई सदस्य तय नियम के तहत नोटिस देता है तो उनके अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार करने के 10 दिनों के भीतर ही सरकार को सदन में अपना बहुमत साबित करना पड़ता है। यदि सरकार अपना बहुमत नहीं साबित कर पाती है तो प्रधानमंत्री समेत पूरे मंत्रिमंडल को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ता है। लोकसभा में मोदी सरकार के खिलाफ पहला अविश्वास प्रस्ताव 20 जुलाई 2018 को लाया गया था। केंद्रीय संसदीय कार्य राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर कहा कि अविश्वास प्रस्ताव आने दीजिए, सरकार हर स्थिति के लिए तैयार है, हम मणिपुर पर चर्चा चाहते हैं। Bureau report, GSTV.
Delhi में भारी बारिश की वजह से हिंडन नदी में बाढ़ आई थी, जिसके कारण हिंडन नदी के नजदीकी क्षेत्र ओला कंपनी के डंप यार्ड में पानी से सभी गाड़ियां पानी में समा गई। क्या है पूरा मामला, देखते रिपोर्ट में।
हिंडन नदी में आई बाढ़ के चलते ग्रेटर नोएडा के सुतियाना गांव के पास डंपिंग यार्ड में खड़ी 350 कारें पानी में डूब गई। सोशल मीडिया पर इसकी जमकर फोटो वायरल हो रही है। इकोटेक थ्री थाना क्षेत्र के पुराने सुतियाना गांव में हिंडन नदी के डूब क्षेत्र में ओला कंपनी की कार का एक डंप यार्ड है, जहां लगभग 350 गाड़ियां हैं। इस यार्ड के केयर टेकर दिनेश यादव ने पुलिस को बताया है कि पुरानी तथा कोरोना काल में रिकवर हुई कारें यहां खड़ी है और वे सभी गाड़ियां फिलहाल बंद पड़ी है। उन्होंने बताया कि पानी के बढ़ते जलस्तर के दृष्टिगत यार्ड को खाली करने संबंधित नोटिस ओला कंपनी के प्रबंधक को दिया गया है। गाजियाबाद जिले के कई इलाकों में बाढ़ का सबब बनी हिंडन नदी का जलस्तर कुछ कम हुआ, लेकिन अब भी कई क्षेत्रों में हालात में ज्यादा सुधार नहीं हुआ है। हालांकि गांव व सिटी पार्क समेत आसपास की कुछ कॉलोनियों में भी पानी भरा हुआ है। Bureau report, GSTV.
Bollywood actor Sunny Deol और अमीषा पटेल की फिल्म गदर 2 जल्द ही रिलीज होने वाली है। पहली फिल्म ने तो अपने समय पे पर्दे पर खूब धमाल मचाया था। इस फिल्म के बारे में कई ऐसी बातें हैं जो आप नहीं जानते और वो काफी चौंकाने वाली है। देखते बॉलीवुड रिपोर्ट अंदर की बात में।
साल 2001 में अनिल शर्मा की डायरेक्ट की हुई एक फिल्म आई थी, इसका नाम था गदर एक प्रेम कथा। इसने सिल्वर स्क्रीन पर ऐसा तहलका मचाया था कि आज भी लोगों को कानों में इसके गाने, कहानी और किरदारों के डायलॉग्स गूंज रहे हैं। वाकई इस फिल्म का बोलबाला आज भी है। सनी देओल की गदर पर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी दर्ज है। रिपोर्ट के मुताबिक ये दुनिया की अकेली ऐसी फिल्म है जिसके लाख दो लाख नहीं बल्कि पूरे 10 करोड़ टिकट बिके थे। ये हिंदी सिनेमा की ब्लॉकबस्टर फिल्म में से एक है जिसका रिकॉर्ड सलमान और शाहरुख खान भी नहीं तोड़ सका है। इतना ही नहीं, अठारह दशमलव पांच करोड़ में बनी इस फिल्म ने छिहत्तर दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपए भारत में तो 143 करोड़ दुनिया भर में कमाए थे। कुल मिलाकर 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया था। बताया जाता है कि सनी देओल की गदर को 350 स्क्रीन पर उतारा गया था। इसे भारत में पाँच दशमलव शून्य पाँच करोड़ लोगों ने देखा था और ये सबसे ज्यादा देखी जाने वाली मूवी बन गई थी। ये मुंबई के सरगम सिनेमा में रिलीज होने वाली आखिरी फिल्म थी, जहां गोविंदा इस मूवी में तारा सिंह के लिए पहली पसंद थे। Bureau report, GSTV. दिन अर्चना पूरन सिंह ने अपने पति परमीत सिंह के साथ सोशल मीडिया पर फोटो शेयर की थी। इस फोटो पर एक यूजर ने अर्चना के लुक पर खराब कमेंट किया था। कैसे सबक सिखाया अर्चना पूरन सिंह ने ट्रोलर्स को, देखते रिपोर्ट में।
अर्चना पूरन सिंह ने अपने पति के साथ उनकी स्विट्जरलैंड ट्रिप की थ्रोबैक फोटो शेयर की थी। उन्होंने कैप्शन में गूगल फोटोज का शुक्रिया करते हुए लिखा था, एक मिनट से कुछ देर पहले की ही बात है, गूगल कभी भी ये याद दिलाना नहीं भूलता कि जिंदगी कितनी खूबसूरत है। अर्चना की इस पोस्ट पर एक यूजर ने उन्हें ट्रोल भी किया। यूजर ने लिखा था, आप औरत जैसे कम और मर्द जैसी ज्यादा लगती है। अर्चना ने इस ट्रोलर को जवाब देते हुए लिखा कि कितनी घटिया सोच रखती हो, इतनी कम उम्र में थोड़ा पढ़ लिख लेती तो शायद पता होता कि बड़ों से कैसे पेश आना है। प्लीज हर उम्र, हर शेप और हर औरत की रिस्पेक्ट करना सीखे। जब आप खुद ही दूसरी महिलाओं की इज्जत नहीं कर सकती तो आप किसी भी मर्द से यह उम्मीद नहीं रख सकती कि वो भी आपकी इज्जत करेंगे। अर्चना के इस कमेंट पर उनके फैंस भी उनके सपोर्ट में दिखे। एक यूजर्स ने अर्चना का सपोर्ट करते हुए लिखा, आप एक बेहतरीन महिला है, आप कई लोगों की हंसी की वजह है, हमेशा खुश रहे और आपकी सेहत अच्छी बनी रहे। Bureau report.
Cricketer Yuvraj Singh की मां से 40 लाख की रंगदारी मांगने का मामला सामने आया है। युवती को युवराज की मां ने केयरटेकर के रूप में रखा था। बाद में युवती फर्जी मामले में फंसाने की धमकी देने लगी। कैसे ये पूरा सिलसिला शुरू हुआ, देखते रिपोर्ट में।
भारतीय टीम के स्टार क्रिकेट खिलाड़ी रहे युवराज सिंह की मां को झूठे केस में फंसाने की धमकी देकर 40 लाख रुपए की रंगदारी मांगने के आरोप में पुलिस ने एक युवती को 5 लाख रुपए लेते गिरफ्तार किया है। पुलिस ने युवती को जांच करने के बाद थाने से ही जमानत पर छोड़ दिया। युवराज सिंह की मां शबनम सिंह ने युवराज सिंह के छोटे भाई जोरावर सिंह के लिए हेमा कौशिक उर्फे डिम्पी को केयर टेकर की नौकरी पर रखा था। 20 दिनों के अंदर ही उन्हें लगा कि केयर टेकर प्रोफेशनल नहीं है और वहां उनके बेटे को अपने जाल में फंसा रही है। इस पर उन्होंने डिम्पी को नौकरी से निकाल दिया। हेमा कौशिक उर्फे डिम्पी का लगातार शबनम सिंह के पास व्हाट्सएप पर मैसेज और कॉल आने लगा, जिसमें हेमा ने उन्हें धमकी दी अगर उसे पैसे नहीं दिए गए तो वहां उनके परिवार को झूठे केस में फंसाकर बदनाम कर देगी। इसके बदले में हेमा कौशिक ने 40 लाख रुपए की मांग की। इसके साथ ही शबनम सिंह ने पूरे मामले की शिकायत कर दी। जब आरोपी हेमा कौशिक उर्फे डिम्पी 5 लाख रुपए लेने आई तो पुलिस ने उसे रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। Bureau report.
मंत्री गोपाल कांडा और उनकी सहयोगी अरुणा चड्ढा को दिल्ली की एक अदालत ने 2012 के गीतिका शर्मा आत्महत्या मामले में बरी कर दिया है। किस बयान पर कोर्ट ने शंकास्पद आरोपी को छोड़ दिया, देखते रिपोर्ट में।
चर्चित air hostess Geetika Sharma suicide case में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने फैसला सुनाया, जिसमें हरियाणा के पूर्व विधायक गोपाल कांडा को राहत देते हुए बरी कर दिया गया। करीब 11 साल के बाद फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने मैनेजर अरुणा चड्ढा को भी राहत देते हुए बरी कर दिया। राउज एवेन्यू कोर्ट ने कहा, गीतिका शर्मा के सुसाइड नोट के आधार पर गोपाल कांडा को दोषित साबित नहीं किया जा सकता। महज सुसाइड नोट में किसी आरोपी के नाम का जिक्र भर होने से किसी को आत्महत्या के लिए उकसाने का दोषी नहीं माना जा सकता। कोर्ट ने आरोपियों को बरी करते हुए आगे कहा, गीतिका शर्मा और इस केस में सह आरोपी अरुणा चड्ढा के बीच भी एक महीने से भी बातचीत नहीं हुई थी। गीतिका और गोपाल कांडे के बीच दोस्ताना संबंध थे। दोनों एक साथ कई जगह घूमने जाया करते थे। गोपाल कांडा ने भी गीतिका को फायदा पहुंचाया। इसीलिए पुलिस का ये कहना है कि आरोपियों ने ऐसे हालात बनाए कि गीतिका को आत्महत्या के अलावा कोई विकल्प नहीं था, सही नहीं है। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि दिल्ली पुलिस पुख्ता सबूत पेश करने में विफल रही। Bureau report, GSTV.
WhatsApp दुनिया भर में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला इंस्टेंट मैसेज प्लेटफॉर्म है। क्या हो अगर कोई आपका व्हाट्सएप अकाउंट हैक कर ले, कैसे आपका अकाउंट हैक हो सकता है, देखते रिपोर्ट में।
स्कैमर्स लोगों को ठगने के लिए कई तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही एक तरीके को लेकर पुलिस लोगों को सावधान कर रही है। कोलकाता पुलिस ने इस मामले में एक Facebook पोस्ट किया है, जिसमें लोगों को व्हाट्सएप स्कैम के बारे में बताया गया है। ये वार्निंग एक स्टूडेंट और बिजनेसमैन की शिकायत के बाद दी गई है।
दरअसल स्कैमर्स पहले किसी यूजर का Facebook अकाउंट हैक करते हैं। हैक किया अकाउंट से स्कैमर उस यूजर के फ्रेंड को योगा क्लासेस ज्वाइन करने के लिए बोलता है। इसके बाद स्कैमर एक लिंक भेजता है और रिसीवर को उस पर क्लिक करने के लिए कहता है। लिंक पर क्लिक करने के बाद स्कैमर यूजर से छह अंक का ओटीपी मांगता है। जैसे ही कोई यूजर उस ओटीपी को शेयर करता है, स्कैमर उसका व्हाट्सएप अकाउंट एक्सेस कर लेता है। इस तरह के स्कैम से बचने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले किसी भी अनजान लिंक पर क्लिक न करें। इसके अलावा यूजर को ओटीपी शेयर नहीं करना चाहिए। इंटरनेट की दुनिया में सेफ्टी का एकमात्र तरीका आपकी सावधानी है। Bureau report, GS.